हाय गाइस, कैसे हैं? मैं RK sir एक बार फिर से आपके सामने। 2020 का जो ईयर है कोविड 19 की वजह से लगभग लगभग पूरा वेस्ट हुआ है। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो इस 2020 के अंदर अपने बहुत सारे टारगेट, बहुत सारी चीज़ों को पूरा नहीं कर पाए या बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं जिनकी वजह से वो पूरा नहीं हुए हैं। हम हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि 2021 का जो ईयर आ रहा है उसमें तमाम तरह की अपनी वो चीज़ें जो हमारी नहीं पूरी हुई हैं उनको हम पूरा करने की कोशिश करेंगे। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो सिर्फ सिर्फ रेजोल्यूशन बनाने में लगे हुए हैं कि 2021 आएगा तो हम ये करेंगे, 2021 आएगा तो हम वो करेंगे। 2020 में अब ये चूँकि कोविड नाइन्टीन था इसलिए हम लोग कर नहीं पाए और अब कोशिश करेंगे कि हम बहुत अच्छा कर पाएंगे, बहुत सारी चीज़ों को नए तरीके से शुरू करेंगे, नई शुरुआत करेंगे और न जाने क्या-क्या हम लोग कर लेंगे। लेकिन अगर आप ठंडे दिमाग सोचें तो 2020 का जो ये ड्यूरेशन रहा है, जब वो कोविड नाइन्टीन की वजह से प्रॉब्लम आपके सामने बहुत सारी आई हैं, लेकिन इतना अच्छा, इतना बेहतरीन समय था, अगर वो चाहते तो कुछ नई शुरुआतें आप लोग कर सकते थे, कुछ नई चीज़ें आप लोग कर सकते थे, कुछ नए नई चीज़ों पे आप नए रिसर्च कर सकते थे। बहुत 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 लंबा पीरियड आप लोगों को मिला हुआ था। लेकिन कुछ स्टूडेंट होते हैं जो ढपोल संघ की तरह सिर्फ बात करते हैं कि हम बस करेंगे, बस अब करने वाले हैं, अब अब समझ लीजिए बस अब आज 12 बजे के बाद तो हमने पता नहीं क्या तहलका मचा देना है, हम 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 चांद की उन ऊंचाइयों पे छू लेंगे। इस बार 2021 में हम वो करके दिखाएंगे जो किसी ने नहीं करके दिखाया। बहुत बार इन बातों को सुन के बहुत हंसी आती है। आपके आसपास भी ऐसे बहुत सारे अपने सहपाठी, आपके कलीग्स या बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे और युवा भी मिल जाएंगे जो पता नहीं क्या-क्या प्लानिंग बना के बैठे हैं कि 21 में हमने बहुत बड़ा एक बॉम्ब ब्लास्ट करेंगे अपने उन उन इच्छाओं का, अपने उन प्रयासों का, अपने उन टारगेट्स का जो हमने सिर्फ पेपर पे बनाया है और वो पूरा नहीं कर पाए। सिर्फ और सिर्फ हमने कारण बताए, सिर्फ और सिर्फ एक्सक्यूज़ेस हमने 2020 के इस कोरोना पीरियड में लोगों को तमाम तरह के कारणों से एकदम बॉक्स बना के भर के रखा। तो फ्रेंड्स, ये तमाम तरह के रेजोल्यूशन जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं कि 2021 आज जब 12 बजेंगे तो मैं ये सारी चीज़ें पूरे कर लूँगा, ये ऐसा 2021 में भी संभव नहीं है अगर आपका कमिटमेंट बिल्कुल पक्का नहीं है तो। ये मान के चलिए कि जो चीज़ें आप लाइफ में करना चाह रहे हैं, अगर आपके अंदर पेशेंस है, आपका कमिटमेंट है, फुली हार्टली आप कमिटेड हैं और पर्पसफुल आपका गोल है, तो ही आप अपने गोल को अचीव कर पाएंगे, एक नया स्टार्ट कर पाएंगे और तभी कह पाएंगे कि ये जो नया साल है, जो मैं बार बार बारह बजे के बाद आज तमाम तरह के आपको विशेष मिलने वाले हैं, आपके फ्रेंड से, आपके पेरेंट्स से, आपके कलीग से, वो लोग जो बरसों तक आपसे बात नहीं करते थे, उन सभी के विशेष भी आज आपको मिलने वाले हैं। लेकिन उन विशेष का कोई बेनिफिट होना चाहिए, उन विशेष का कोई फ़ायदा होना चाहिए। जो चीज़ें आप लोगों को शो कर रहे हैं कि हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे, वो इस साल एक ऐसा कमिटमेंट करिए अपने आप से कि आप उसको पूरा कर सकें। उसमें किसी भी तरह का कोई भी किंतु परंतु जैसा शब्द नहीं आना चाहिए। और अगर वो आ रहा है तो फिर ऐसे रेजोल्यूशन का कोई फ़ायदा नहीं, ऐसे नए साल का भी कोई फ़ायदा नहीं। ऐसे तमाम तरह के हम जो चीज़ें सर्च कर रहे हैं, हम उसको सेंड करेंगे। ये बहुत अच्छी बात है कि नए साल पे हम सभी को विश करें, बहुत सारी दुआएं दें, अपने छोटों को बहुत सारा प्यार भेजें, लेकिन साथ में उनके सामने एक एग्जाम्पल शो करना है हमको। तो इस नए साल में आपको बहुत अच्छे से, बहुत कमिटेड होके एक रेजोल्यूशन ज़रूर बनाना है फ्रेंड्स। सिर्फ हवा में बातें नहीं करनी है, आपको आपको कमिटेड होके उन चीज़ों को करना भी है। तो इस बात का ध्यान रखते हुए मैं भी तमाम लोगों की तरह जो बाकी लोग विशेष करेंगे, मैं आपको एडवांस में 2021 की बहुत सारी बहुत सारी ढेरों शुभकामनाएं और बहुत सारा प्यार, बहुत सारा बेस्ट विशेस आपको भेज रहा हूँ। उम्मीद है आप तक ये पहुँचेगा और पहुँच के ये वर्क भी करेगा। ऐसा लगेगा कि हाँ, वाकई 2021 का जो ईयर है, जो सर बोल रहे थे कि हाँ, अब की बार कोई फुली कमिटेड होके हम लोग काम करेंगे, अगली अगली बार अब अब की बार हम बहुत पेशेंस के साथ काम करेंगे, अगली बार हम पर्पसफुल गोल बना के तब काम करेंगे, बीच में कितने भी ऑब्स्टेकल आएंगे हम उससे विचलित नहीं होंगे, क्विट नहीं करेंगे। लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारा हैप्पीनेस, बहुत सारे लोगों का सहयोग, बहुत सारा मान सम्मान, ये सब चीज़ें तमाम जगह से बटुर के आप तक पहुँचे, ऐसी मेरी दिली ख्वाहिश है। तो चलिए आज के वीडियो को बस यहीं वाइंड अप करते हैं, लेकिन एक बार फिर से मैं याद दिलाता हूँ, सिर्फ और सिर्फ बातें नहीं फ्रेंड्स, नए रेजोल्यूशन बनाइए, नई चीज़ों को, लेकिन कमिटमेंट के साथ, पेशेंस के साथ और एक पर्पज़ लेके, आपने स्ट्रॉन्ग पर्पज़ लेके, एक स्ट्रॉन्ग will power के साथ, नए ज़ील के साथ काम शुरू करिएगा तो लाइफ में आपको सक्सेस मिलना ही मिलना है। तो 2021 का ये वर्ष आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ लेके आए, आपके परिवार में आपके सभी लोग स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। इन्हीं इच्छाओं, दुआओं और आशीर्वाद के साथ मैं RK sir आपसे विदा लेता हूँ। Thank you very much, have a nice day.